हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही चैनल पे। आज की इस वीडियो में बात करेंगे SSC MTS exam 2021 के बारे में, क्या कुछ लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट है, एक्सपेक्टेड कट ऑफ यहाँ पे क्या रह सकती है, आफ्टर डीवी की जो ATTANDANCE है वो यहाँ पे कितने परसेंट है और सिलेक्शन के लिए अब आपके कितने मार्क्स यहाँ पे इंक्रीज़ हो जाएंगे और जो लोएस्ट कट ऑफ है हवलदार की गई है यहाँ पे, तो उससे कितने जो मार्क्स है वो बढ़ेंगे यहाँ पे और मतलब किसी भी स्टेट में आपको जो एक पोस्ट है वो यहाँ पे मिल जाएगी। तो पूरा डिस्कशन इस वीडियो में करने वाले दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखिए ताकि जो भी इंपॉर्टेंट अपडेट है सारी आपको यहाँ से मिल सके। सबसे पहले अगर हम बात करें यहाँ पे तो आप देख सकते हैं कि एमटीएस और हवलदार के अंदर बात करें तो लगभग लगभग छब्बीस हज़ार के करीब जो कैंडिडेट्स हैं वो यहाँ पे डीवी के लिए बुलाए गए। तो बहुत सारे कॉमन कैंडिडेट्स हैं यहाँ पे और लगभग बात करें तो अठारह हज़ार के आसपास है जो यहाँ पे यूनिक कैंडिडेट्स हैं। अब बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे जो आरटीआई रिप्लाई के थ्रू आपकी जो ATTANDANCE आई है यहाँ पे, तो इतने जोन्स की जो ATTANDANCE है आप यहाँ पे आ चुकी है। और लगभग लगभग अगर हम बात करें यहाँ पे तो एनईआर के अंदर जो अभी तक जो है सिर्फ ये पता लगा है कितने स्टूडेंट यहाँ पे प्रेजेंट से, यही नहीं है तो लगभग आप यहाँ पे मान सकते हैं कि पिचहत्तर परसेंट के आसपास या अस्सी परसेंट के आसपास जो ATTANDANCE यहाँ पे रही होगी। बात करें यहाँ पे तो लगभग लगभग अगर अब तक हम बात करें यहाँ पे तो तेरह हज़ार चार सौ सत्तानवे स्टूडेंट्स हैं जिनको यहाँ पे डीवी के लिए बुलाया गया है। और इसमें से अगर हम लगभग लगभग बात करें तो दस हज़ार एक सौ इक्कीस जो कैंडिडेट्स है वो आपके यहाँ पे प्रेजेंट है। तो लगभग बात करें तो seventy four point nine eight percent है जो आपकी अभी तक यहाँ ATTANDANCE चल रही है। अब सिर्फ एक जोन यानी कि एन आर जोन है आपका यहाँ पे बाकी, अभी इसी का सिर्फ जो है आरटीआई रिप्लाई यहाँ पे नहीं आया कि कितने स्टूडेंट है वो जो डीवी के अंदर यहाँ पे प्रेजेंट है। तो बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो एन डब्ल्यू आर का आरटीआई रिप्लाई है वन एट्टी नाइन स्टूडेंट्स में से वन फोर्टी सेवन जो कैंडिडेट्स है वो यहाँ पे प्रेजेंट है। अब बात करते हैं दोस्तों जो आपकी मिनिमम कट ऑफ वो यहाँ पे आप देख सकते हैं हवलदार के अंदर यूआर की गई eighty six point zero three zero six five, O B C की eighty five point five eight eight zero three, E W S की गई है eighty five point four six seven four seven two four, S C की एस टी वन और एस टी की सेवेंटी नाइन पॉइंट नाइन टू, यानी कि लगभग लगभग सेवेंटी सिक्स यहाँ पे यहाँ पे मान सकते हैं। अब बात करें अगर हम आपकी जो कट ऑफ है वो यहाँ पे कितना इंक्रीमेंट देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें एन आर में लगभग लगभग चार हज़ार के करीब जो स्टूडेंट्स हैं वो भी यहाँ पे अगर आपके प्रेजेंट होते हैं पाँच हज़ार के अंदर, तो आप मान सकते हैं जो आपका मल्टीप्लिकेशन फैक्टर है वो लगभग लगभग दो के आसपास रहेगा या थोड़ा कम रह सकता है यहाँ पे वन पॉइंट एट फाइव या वन पॉइंट नाइन के करीब। तो अगर हम बात करें आपके जो मार्क्स है तो इनमें कई वेरी काफ़ी सारे वेरिएशन है, काफ़ी सारे फैक्टर है। तो यूआर की बात करें तो लगभग लगभग एटी एट पॉइंट फाइव से एटी नाइन के आसपास ये आपकी जो कट ऑफ है यहाँ पे रह सकती है। अगर हम बात करें यहाँ पे ओबीसी की तो ओबीसी की रह सकते हैं एटी एट पॉइंट थ्री से एटी नाइन के आसपास ही कहीं ना कहीं। और ईडब्ल्यूएस की बात करें तो लगभग लगभग एटी एट पॉइंट वन के आसपास जो आपकी कट ऑफ है यहाँ पे प्लस में ही रह सकती है।
अगर हम यहाँ पे बात करें एससी कैंडिडेट्स के लिए तो एससी कैंडिडेट्स के लिए कट ऑफ कहीं ना कहीं 84 से 85 के आसपास यहाँ पे जो कट ऑफ है आपकी रह सकती है। अगर हम एसटी कैंडिडेट्स की बात करें तो जो लगभग लगभग जो एसटी कैंडिडेट्स, क्योंकि लास्ट में कट ऑफ है इंक्रीमेंट होता है, तो लगभग लगभग 80 प्लस यानी कि 80 से 81 के आसपास जो आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ है यहाँ पे रह सकती है। तो दोस्तों फ़िलहाल मेरे अनुसार आपकी जो कट ऑफ है वो यही रह सकती है और काफ़ी सारे फैक्टर्स है वो जो यहाँ पे वेरी करेंगे, तो लगभग लगभग इसी के आसपास आपकी जो कट ऑफ है यहाँ पे रह सकते हैं। आप प्लस माइनस जो है वन इस कट ऑफ में लेके चलना, क्योंकि कई सारे स्टूडेंट्स हैं और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का जो डाटा हमने देखे हैं, स्टूडेंट्स के मार्क्स देखे, तो इसी के आसपास जो आपकी कट ऑफ है यहाँ पे रहने वाली है। तो फिलहाल यही कुछ लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों आप सभी के लिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे हमारे चैनल लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.